हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का GENUINE CLASSES में। सभी प्यारे विद्यार्थियों को नमस्कार। Delhi Police Constable भर्ती 2023 का फाइनली नोटिफिकेशन जारी हो चुका है। तो वर्दी पहनने का जुनून आपके सर पर है, आप चाहते हैं कि सेंट्रल में आपकी जॉब लगे, बहुत ही शानदार। तो फाइनली यहाँ पर जो है Delhi Police Constable की हजारों पदों पर वैकेंसी का नोटिफिकेशन आउट हो चुका है। तो टोटल कितनी पोस्ट है, योग्यता क्या क्या है, एज लिमिट क्या है, कौन फॉर्म लगा सकता है, सिलेक्शन प्रोसेस क्या है, एग्जाम पैटर्न क्या है और इसके अलावा सैलरी कितनी मिलेगी, इन सभी बातों पर हम यहाँ पर जो है चर्चा करने वाले हैं। तो एंड तक वीडियो को जरूर देखें। आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो काफी समय बाद एक नई भर्ती देखने को मिली है, जिसमें अगर आपकी उम्र 18 साल है, मिनिमम 18 साल के आप लोग हैं तो यहां पर फॉर्म लगा सकते हैं। मेल फीमेल दोनों की वैकेंसी है। राज आपकी यहाँ पर जो Delhi Police Constable जो भर्ती है, ये एसएससी जो डिपार्टमेंट है कंडक्ट करवाता है, स्टाफ सिलेक्शन कमीशन इसकी एग्जाम लेता है, इसके प्रोसेस को कंप्लीट करता है। तो यहाँ पर एसएससी की जो पोस्ट है वो आ चुकी है, एसएससी की भर्ती है ये Delhi Police Constable भर्ती। और इसमें जो टोटल पोस्ट हैं सात हजार पाँच सौ सैंतालीस यहाँ पर पोस्ट हैं, जिसमें मेल की पोस्ट तो हैं आपके पाँच हजार छप्पन और इसके अलावा जो फीमेल की पोस्ट हैं यहाँ पर है आपके दो हजार चार सौ इक्यानवे, यानी टोटल सात हजार पाँच सौ सैंतालीस पोस्ट, यानी काफी बड़े पदों पर भर्ती यहाँ पर आई है। योग्यता की अगर हम बात करें दोस्तों, योग्यता क्या रहने वाली है, तो अगर आपने बारहवीं पास कर रखा है, टेन प्लस टू आपने कर रखा है, साथ में आपके पास में ड्राइविंग लाइसेंस है, तो आप इसके लिए फॉर्म लगा सकते हैं। मतलब मिनिमम जो यहाँ पर एलिजिबिलिटी है इसकी, तो बारहवीं पास तो होना ही चाहिए। अगर आपके पास ड्राइविंग लाइसेंस भी है तो भी आप लोग यहाँ पर फॉर्म लगा सकते हैं। इसके अलावा एज लिमिट की बात करते हैं, अगर आपकी उम्र मिनिमम 18 साल है, मैक्सिमम यहाँ पर 25 साल है, यानी आपकी जो 18 साल है कब तक कंप्लीट होनी चाहिए, तो एक सात दो हज़ार तेईस तक आपकी जो उम्र है वो आपकी 18 साल कंप्लीट हो जानी चाहिए। यानी आपकी जो एज है इन दोनों के बीच में होनी चाहिए, दो सात उन्नीस सौ अट्ठानवे से लेकर एक सात दो हज़ार पाँच के इसके बीच में आपकी एज है तो आप लोग फॉर्म लगा सकते हैं। मिनिमम 18 है, मैक्सिमम 25 है। जो आरक्षित वर्ग है उनको छूट भी यहाँ पर रहती है। अब हम बात करते हैं दोस्तों इसके जो फॉर्म है वो कब से भरे जा रहे हैं, कब तक भरे जाएंगे। तो इसके जो फॉर्म है वो 1 सितंबर 2023 से स्टार्ट हो चुके हैं, 30 सितंबर 2023 तक फॉर्म भरे जाएंगे। अब आप सभी को पता है एसएससी डिपार्टमेंट एक महीने का समय देता है फॉर्म भरने के लिए। इसके अलावा जो है एसएससी डिपार्टमेंट खास बात है कि यहाँ पर आपकी जो फॉर्म की फी है वो यहाँ पर हंड्रेड रुपीज़ लगने वाली है। अगर आप जनरल कैटेगरी से हैं, ओबीसी से हैं, ईडब्ल्यूएस से हैं तो हंड्रेड रुपीज़ आपकी फीस है। और अगर आप एससी एसटी से हैं, महिला हैं, तो आपकी फीस जो है यहाँ पर निःशुल्क है, कोई भी फीस आपके नहीं लगने वाली है। तो 1 सितंबर से लेकर 30 सितंबर के बीच में आपके फॉर्म भरे जाएंगे, उसके बाद आपका करेक्शन का समय दिया जाएगा। और इसके अलावा जो एग्जाम डेट है वो ध्यान रखना, एग्जाम इसकी जो होने वाली है, इसका जो सीबीटी होने वाला है 14 नवंबर से लेकर 5 दिसंबर 2023 के बीच में इसका सीबीटी यहां पर रहेगा, यानी कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होता है। तो नवंबर से आपकी एग्जाम स्टार्ट हो जाएगी। तो इसका जो एग्जाम पैटर्न है वो क्या रहेगा दोस्तों, Delhi Police Constable की अगर हम बात करें तो इसका जो सीबीटी का जो एग्जाम पैटर्न है काफी आसान है। आप देख सकते हैं यहां पर 100 क्वेश्चन आते हैं, जिसमें जीके जीएस के आपके 50 क्वेश्चन हैं और 50 नंबर का यहां पर आता है। इसमें आप करंट अफेयर भी ऐड कर सकते हैं, करंट अफेयर भी आपका आता है। तो जीके जीएस और करंट अफेयर 50 क्वेश्चन 50 नंबर। रीजनिंग की बात करें और इसके अलावा मैथ्स के कुछ क्वेश्चन भी इसमें आते हैं, तो 25 क्वेश्चन आपके 25 नंबर के। इसके अलावा जो आपके ये रीजनिंग होगी मैथ के आपका यहाँ पर 15 क्वेश्चन अलग से इन्होंने दे दिए हैं। तो यहाँ पर जो है रीजनिंग के 25 क्वेश्चन और मैथ के इसके अलावा 15 क्वेश्चन आगे, और जो कंप्यूटर है उसके यहाँ पर 10 क्वेश्चन है। यानी टोटल यहाँ पर 100 क्वेश्चन होंगे, 90 मिनट का समय मिलेगा, सीबीटी होगा और 100 मार्क्स का ही आपका पेपर होने वाला है। वापस से देख लो, जीके जीएस और करंट अफेयर के 50 क्वेश्चन है, यानी सबसे ज्यादा जो पार्ट है आपका जीके का होने वाला है। रीजनिंग के आपके 25 क्वेश्चन है, मैथ्स के आपके 15 क्वेश्चन हैं और कंप्यूटर के 10 क्वेश्चन हैं। ये आपका सिलेबस यहां पर होने वाला है। अब मैं आपको बताना चाहूंगा कि भाई आपका फिजिकल भी फिटनेस होना चाहिए, यानी आपका पीईटी और पीएसटी होगा, फिजिकल एफिशिएंसी और फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट भी आपका होता है, क्योंकि भाई पुलिस की भर्ती है, कांस्टेबल की भर्ती है, तो यहां पर फिजिकल भी आपका होना चाहिए। अगर आप मेल हैं तो आपकी जो हाइट है 170 सेंटीमीटर होनी चाहिए, अगर आप फीमेल है तो एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर आपकी जो हाइट है वो होनी चाहिए। इसके अलावा रनिंग यहाँ पर होती है, आपका फिजिकल एफिशिएंसी जो टेस्ट होता है उसमें रनिंग करवाई जाती है, ऊंची कूद लंबी कूद करवाई जाती है। रनिंग की बात करें तो 1600 मीटर रनिंग करनी होती है मेल को 6 मिनट के अंदर। वहीं अगर हम फीमेल की बात करें तो उनको भी 1600 मीटर रनिंग करनी होती है 8 मिनट के अंदर। तो ये आपका रनिंग का सिस्टम रहता है। और भी जो पूरा जो यहाँ पर डिटेल है वो आप डिटेल नोटिफिकेशन में देख सकते हैं। GENUINE CLASSES का जो टेलीग्राम है वहां पर हम नोटिफिकेशन डाल देंगे, तो पूरा अच्छे से पढ़ लेना। इसके अलावा एसएससी के जो भी फॉर्म लगाते हैं वो विद्यार्थी एक विशेष बात ध्यान रखें, अगर आप चश्मा लगाते हैं तो चश्मा बिना ही आपको फोटो खींचना है, फोटो को लगाना है, अपलोड करना है, बिना चश्मा का फोटो ही आप अपलोड करेंगे, नहीं तो फॉर्म आपका रिजेक्ट हो जाता है। चाहे आपके माइनर हो, चश्मा लगाते हो नहीं लगाते हो, शौक के चश्मा हो या आपके नज़र के चश्मा हो, चश्मा नहीं होना चाहिए, किसी प्रकार कोई भी चश्मा नहीं हो। और जो फोटो है उस पर डेट हो तो भी ठीक है, नहीं हो तो भी ठीक है। काफ़ी बच्चों का यहाँ पर डाउट रहता है कि जो फोटो है उस पर डेट लिखे या नहीं, तो लिखी हुई है तो भी ठीक है, नहीं लिखी हुई है तो भी चल जाएगी। नवीनतम फोटो होनी चाहिए और किसी प्रकार का चश्मा कुछ भी यहाँ पर नहीं होना चाहिए, ठीक है ना। तो ये बात आपको ध्यान रखनी है। तो काफ़ी अधिक पोस्टों पर यहाँ पर भर्ती आई है, इसका फॉर्म सभी को लगाना है। तो जो भी विद्यार्थी राजस्थान के हैं वो यहाँ पर दिल्ली पुलिस का भी फॉर्म लगाएंगे। तो दिल्ली पुलिस की अगर आप लोग तैयारी कर रहे हैं तो आपके जीएस आने वाला है, यानी जनरल साइंस आने वाला है। और जनरल साइंस की कल से हम यूट्यूब पर क्लास लगाने वाले हैं। GENUINE CLASSES यूट्यूब पर आपकी कल से शाम को 4 बजे डेली क्लास लगेगी, जिसमें हम टॉपिक वाइज और मिक्स एमसीक्यूज करने वाले हैं जनरल साइंस के। तो काफ़ी आपकी हेल्प होने वाली है। अगर आप दिल्ली पुलिस की तैयारी कर रहे हैं या एसएससी की कोई भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आप लोग साइंस पढ़ सकते हैं शाम को 4 बजे यूट्यूब पर, वो भी बिल्कुल फ्री। तो सारी डिटेल मैंने आपको बता दी है। अच्छी भर्ती है, एज है आपकी, फिजिकल फिट है आप, दिल्ली में आप सपना देख रहे हैं नौकरी लगने का। इसके अलावा यहाँ पर सैलरी भी स्टार्टिंग में अच्छी मिलती है, क्योंकि सेंटर की जॉब है, लगभग 21,000 आपको स्टार्टिंग में सैलरी मिलेगी। तो बढ़िया पोस्ट है, सभी लोग फॉर्म जरूर लगाएं। धन्यवाद।